हालो फ्रेंड्स वलकम टू मेग्lt you-tube चैनल फ्रेंड्स वर्णीर केलिपर को कैसे यूज करना है उसमें कैसे रिडिंग मेजर करना है वो मैने आपको बता दिया है आज मैं आपको बतानेवाला हूँ कि उसको कैसे नहीं मेजर करना है क्या क्या ध्यान में रखना है और IC engine के जो different parts है वो कैसे vernier caliper में measure कर सकते हैं कैसे vernier caliper IC engine के different parts को measure करने के लिए use करते हैं ठीक है वो में बताऊंगा तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हो कि vernier caliper में अगर आपके पास कोई shaft है round shaft तो उसको end में नहीं रखना है बलकि उ यह wrong method है और यह right method है वैसे ही अगर यहाँ पे कुछ roundness या squareness आपको measure करनी है तो वो इस तरह से पकड़ना है वो tilt नहीं होना चाहिए ठीक है और अगर inside आपको diameter या measure करना है तो वो इस तरह से करना है यह नहीं करना है ठीक है तो यह basic steps है suppose यहाँ पे depth आपको measure करनी है तो य यहां पे इस तरह से यह भी नीचे touch होना चाहिए, यह incline नहीं होना चाहिए, ठीक है, वैसे ही यहां पे ऐसे side में रखके नीचे देखो, यहां पे जगा बच रही है, तो यह जगा नहीं बचनी चाहिए, तो यह भी wrong है, यह tilt है, तो यह भी wrong है, लेकिन यह सही है, क्योंकि यहां पे यह touch है, तो यह basic है, कि उसका use कैसे करना है, और कैसे नहीं करना है, ठीक है, अब देखते है, IC engine के जो different parts होते हैं, उसमें vernier caliper कैसे use करते हैं, तो यहां पे देखो, यह जो friction plate है न, ठीक है, clutch plate में दो plate होती है, एक तो friction plate, दूसरी है clutch plate, और we can say pressure plate, राइट, तो friction plate जो है, यहां पे देखो, यह vernier caliper से measure किया जाता है, इंडस्ट्री में भी, ठीक है, यह industry के लिए ही है, और यहां पे clutch plate है, उसको भी हम vernier caliper से ही measure करते हैं, फिर यहां पे clutch में जो spring use होती है, वो भी यहां पे vernier caliper से ही measure की जाती है, फिर IC engine में जो valves लगे रहते हैं, inlet valve, outlet valve उसकी जो spring रहती है, वो भी यहां पे vernier caliper से use होती है, friends, और use यहां पे यह है, कि यह क्या है, inlet valve या outlet valve, ठीक है, तो valve जो seat पे बैठता है, ठीक है, valve जहां पे बैठता है, उसकी width, valve face width हम बोल सकते हैं, तो वो भी हम यहां पे vernier caliper से measure कर सकते हैं, ठीक है, यह सब standardized होता है, हमें just measure करना है, कि वो as per standard है कि नहीं है, then spark plug gap जो है, वो हम measure कर सकते हैं, लेकिन generally filler gauge से वो measure करते हैं, उसके बाद, यहां पे crank shaft width दी हुई है, तो crank shaft width है, वो भी हम vernier caliper से ही measure करते हैं, ठीक है, तो IC engine, industry, particular I am talking about industry, industry में यह sub parts जो है, वो vernier caliper से use किये जाते हैं, measure किये जाते हैं, ठीक है, तो I hope you understand where vernier caliper use and how to use, right, friends, micrometer का use कैसे करना है, वो तो मैंने आपको practically बता दिया है, friends, अब IC engine के different parts को micrometer से कैसे measure करते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा, तो friends, यहां पे देखो, यह जो है piston pin है, ठीक है, तो micrometer से हम piston pin को measure कर सकते हैं, ठीक है, bore of the piston pin, वो हम measure कर सकते हैं, फिर यहां पे micrometer से piston diameter भी हम measure कर सकते हैं, वैसे ही friends, यह क्या है, यह valve है, ठीक है, तो valve stem बोलते हैं, तो valve stem का जो outer diameter रहता है, वो भी हम micrometer से measure कर सकते हैं, फिर friends, यह जो है, rocker shaft, rocker arm जो रहता है, rocker shaft जो रहता है, वो हम micrometer से measure कर सकते हैं, फिर friends, यहां पे आपको cam दिखाई दे रहा है, तो यह cam log की जो height है, ठीक है, वो हम measure कर सकते हैं, और उसके width यहां पे हम measure कर सकते हैं, ठीक है, तो friends, यह basic micrometer से IC engine के parts कैसे measure करना है, वो यह आपे बताया गया है ठीक है तो फ्रेंड्स अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत बुलिए थैंक यू जैहीं जैपारत